नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। दोस्तों UPSI 9534 पोस्ट, जिसे लेकर सुनवाई थी 5 दिसंबर 2022 को, वो सुनवाई नहीं हो पाई। स्पष्ट हो गया कि भर्ती बोर्ड और सरकार ये चाहती है कि ये भर्ती कामयाब हो जाए, तो उनके मंसूबों पर जो कामयाबी की मोहर है वो लग गई है। कहने का मतलब ये है, अब ऐसी डेट इस केस को, यानी केस नंबर सैंतीस सैंतीस को दी है 16 जनवरी, कि तब तक भर्ती बोर्ड कुछ भी करा सकता है। जो बच्चे हैं उन्हें training पे आसानी के साथ में भेज सकता है। तो कहने का मतलब ये, 5 तारीख में भी वही हुआ जिसकी उम्मीद थी कि फिर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, वो सनी देओल वाला डायलॉग जो है वो आ, मतलब इस हिसाब को देखते हुए बढ़िया नज़र आता है कि बिल्कुल सेम और बढ़िया डायलॉग मतलब सनी देओल ने जो है वो जनरेट किया है। कोर्ट भी ये नहीं चाहता है कि ये भर्ती बाधित हो, रुके, और कोर्ट भी चाह रहा है कि ये जो बच्चे हैं वो training पर चले जाएं। ये रहा देखिए, the case is likely to be listed on 16 यानी सिक्सटीन जनवरी 2023। 16 जनवरी तक के लिए अब इसकी डेट को मुलतवी कर दिया गया है, यानी अगली सुनवाई इसकी 16 तारीख में होगी। अभी 16 दिसंबर नहीं आया है, 16 जनवरी तब तक भर्ती बोर्ड इन 9534 अभ्यर्थियों को, इसमें कुछ अभ्यर्थियों की सीट खाली रह गई होगी, training पर भेज सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि अब इस भर्ती पर कोई रुकावट नहीं है, ये भर्ती पूरी तरीके से कामयाब है, ठीक है ना। और तारीख पे तारीख ये तो चलती रहेंगी, लेकिन एट ए लास्ट डिसीजन यही आएगा, कोर्ट इस केस को डिसमिस कर देगा, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये है कि ये भर्ती आप लोग पूरी तरीके से तैयार माने, और जो training पर जाने वाले बच्चे हैं वो अपना भैया सारे जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो रेडी रखें, क्योंकि अब जल्दी ही जॉइनिंग जो है, जॉइनिंग लेटर आपके घर पहुंचा दिया जाएगा बाई पोस्ट या फिर थाने के द्वारा आपके घर पहुंचा दिया जाएगा, ठीक है भैया। तो अगली सुनवाई इसकी 16 तारीख तक के लिए टाल दी गई है। ये update केस नंबर सैंतीस सैंतीस की है, क्योंकि इस भर्ती से जुड़ा हुआ ये एक अहम केस है।